आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, study iq पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे दोस्तों loujain al hathloul, ये हो क्या रहा है। देखिए सऊदी में तो आपको पता ही है कि भयानक कट्टरता है वहां पे, और औरतों के सऊदी क्या पूरे मिडिल ईस्ट में ही, इधर ईरान, इराक, सऊदी, यूएई, औरतों को राइट्स है ही नहीं। टर्की एक ऐसा देश है जो थोड़ा सा लिबरल है औरतों के, औरतों की अगर बात करें। हमारे समाज का आधा तो औरतें बनाती हैं और उनको कोई राइट्स नहीं है, वो वोट नहीं कर सकती। छोटी छोटी चीजों के लिए भी उनको मेल गार्जियन की परमिशन की जरूरत पड़ती है। यूएई में वो ड्राइव अब ड्राइव कर सकती है, पहले तो ड्राइव भी नहीं, बहुत मुश्किल है। और अगर वो आवाज उठाती हैं तो उनको मार दिया जाता है। loujain al hathloul के साथ एकदम ऐसा ही हुआ। ये इसलिए मैंने बोला कि ये हो क्या रहा है, क्योंकि दोस्तों पूरी दुनिया में जर्नलिस्ट एक्टिविस्ट को मारा जा रहा है, जेल में बंद किया जा रहा है। ये एक्टिविस्ट और ये जो न्यूट्रल जर्नलिस्ट जो सच दिखाते हैं, इन्हीं की ही वजह से अभी इंसानियत जिंदा है। अगर इनको भी हम मारने लगेंगे, अन्याय करने लगेंगे, तब हमारी बात रखेगा कौन? तो हम loujain al hathloul के बारे में बात करेंगे। हजार दिनों बाद इनको रिलीज किया गया है, लगभग तीन साल बाद फाइनली इनको saudi arabia से जो इनके, जो इनको जेल में रखा गया था, रिलीज किया गया है। इन डेप्थ एनालिसिस करते हैं, चलिए आगे बढ़ते हैं। वैसे सऊदी पे मैंने, मैंने पूरा इतिहास सऊदी का कवर किया है, मोहम्मद बिन सलमान की बायोग्राफी, उनके पिताजी, फिर उनके दादाजी, सब कवर किया। आप देख लीजिएगा सऊदी का इतिहास अगर आपको जानना है तो आप जरूर देखिएगा। ये हमने Test Series लॉन्च किया, आप जरूर अवेल करें, बहुत ज्यादा फायदा होगा। इंस्टा पे मैं आ गया हूं, मुझे आप फॉलो कर सकते हैं। देखिए loujain al hathloul को वेंसडे को रिलीज किया। इस समय पूरी दुनिया में इनकी चर्चा है। वुमेन राइट एक्टिविस्ट है ये, औरतों को जो राइट्स है नहीं saudi arabia में, उसके लिए ये लगातार लड़ती रही हैं। हजार दिनों से ज्यादा इन्होंने जेल में बिताए। saudi arabia का आपको ढांचा पता ही है, royal family, Al Saud family जो है वो रूल करती है। अभी अल सऊद फैमिली दो ही चीजों से डरती है, एक तो फ्री मीडिया और एक बहुत ज्यादा ताकतवर मिलिट्री। तो saudi arabia में बहुत ज्यादा ताकतवर मिलिट्री इसलिए नहीं क्योंकि वो तख्ता पलट कर देगी, और फ्री मीडिया लोगों की चेतना को जगा देगी तो विद्रोह हो जाएगा। तो saudi arabia एक तरीके से डिक्टेटरशिप ही है, डेवलप्ड बहुत ज्यादा है, लेकिन औरतों के लिए वो बहुत बेकार जगह है। औरतों को कुछ भी नहीं मिलता, छोटे छोटे राइट्स भी नहीं है, वो मेल गार्जियन के बिना बाहर भी नहीं निकल सकती, ऐसे हालात है। शरिया लॉ को saudi arabia फॉलो करता है, मतलब काफी हद तक काफी चीजें जो हैं वो वहीं से ही कट्टर, एक तरीके से कट्टरता है सऊदी में।
तो अब उसी के ही तहत loujain al hathloul जो है भाई ये आ, काफी लिबरल, औरतों के लिए खड़ी होने वाली एक्टिविस्ट, जब इन्होंने आवाज उठाई इनको पकड़ के जेल में डाल दिया गया। अमेरिका में सत्ता पलट गई, इनको शायद रिलीज नहीं किया जाता अगर जो बाइडन नहीं आते। देखिए डोनाल्ड ट्रंप तो थोड़े से राइटिस्ट, थोड़े से क्या काफी राइटिस्ट है, वो एक्सट्रीमिस्ट हैं, तो वो तो सऊदी और अमेरिका जन्म जन्म के साथ ही हैं। तो मोहम्मद बिन सलमान बिल्कुल एकदम निश्चिंत थे कि ठीक है डोनाल्ड ट्रंप आएंगे तो सब बढ़िया ही होगा, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप आए नहीं, जो बाइडन आ गए। और यहां पे अमेरिका ने साफ बोल दिया कि सऊदी में जितने भी पॉलिटिकल प्रिजनर्स हैं, वुमेन राइट एक्टिविस्ट, आप उनको छोड़ेंगे। प्रेशर में, क्योंकि सऊदी अमेरिका की बात सुनता है, प्रेशर में सऊदी ने फाइनली loujain al hathloul को रिलीज कर दिया। 2020 में इनको 5 साल 8 महीने की सजा सुनाई थी। इनकी जो बहन है लीना हतलूल, उन्होंने बोला कि जो मेरी बहन को सजा सुनाई गई है वो रोने लगी। अभी 2 महीने पहले दिसंबर 2020 में, देखिए 3 साल पहले इनको अरेस्ट किया गया और loujain al hathloul को भयंकर टॉर्चर किया गया है। इनके साथ सेक्सुअल असॉल्ट हुआ, इनको टॉर्चर किया गया, सॉलिटरी कंफाइनमेंट मिला, बिल्कुल अकेले रखा जाता था इनको, मानसिक तरीके से मानसिक मतलब दबाव डाला गया, तोड़ने की कोशिश की गई और तोड़ भी दिया गया। और उसके बाद 3 साल पूरे होने के बाद दिसंबर में वर्डिक्ट ये आता है कि इनको पांच साल पांच साल 8 महीने और रहना पड़ेगा। तो ये रोने लगी। loujain al hathloul ने जब ये सजा सुनी वो रोने लगी। She actually broke. कोई भी टूट जाएगा, वैसे ही 3 साल इतना टॉर्चर, अब और 5 साल रहना है। देखिए वैसे तो सऊदी की कोर्ट ने इसको कैंसिल कर दिया था, अवधि इनकी 2018 में ही पूरी होने वाली थी, चौ-, 34 महीने की इनको सजा सुनाई गई थी, वो कैंसिल सस्पेंड कर दिया था सऊदी कोर्ट ने, तो 2018 में ही रिलीज हो जाती, लेकिन सऊदी में एक स्पेशल कोर्ट है। 2003 में जो अलकायदा ने अटैक किया था, जितने भी एक्टिविस्ट हैं उसी इल्जाम में कि वो लोग इसमें शामिल थे, फंसा के उनके ऊपर मुकदमा चलाया जाता है। 2008 में इस कोर्ट को बनाया गया था और इसके तहत अभी तक हजारों हजारों पॉलिटिकल जो, अ, जर्नलिस्ट हैं या जो सत्ता के खिलाफ आवाज उठाते हैं, जो एक्टिविस्ट हैं, उनको जेल में डाला गया है, उनके ऊपर मुकदमे चल रहे हैं। तो सऊदी अरेबियन अथॉरिटीज ने यह बोला, 3 साल तक इनको खूब टॉर्चर किया और उसके बाद यह बोला कि ये तो टेररिस्ट है, हम तो टेररिज्म को काउंटर कर रहे हैं, ये नेशनल सिक्योरिटी के लिए खतरा है, ये पॉलिटिकल सिस्टम को चेंज करना चाहती है, इसीलिए हम इसको 5 साल, ये इसका बहुत बाहर निकलना इसका बहुत ज्यादा खतरनाक है। अल हतलूल की बात करें तो जो विलाया सिस्टम है ना, मेल गार्जियनशिप, गार्जियनशिप सिस्टम, कि आप विदाउट मेल गार्जियन के कहीं पे भी नहीं जा सकते। अगर आपको घर से बाहर निकलना है, आप बाहर पढ़ने का तो छोड़ दीजिए, अगर आपको घर से बाहर भी निकलना है या बात भी किसी से करनी है तब भी आपको मेल गार्जियन की परमिशन लेनी पड़ेगी।
अभी जब से मोहम्मद बिन सलमान आए हैं तब से औरतों को थोड़ी सी रियायत मिली। हालांकि मोहम्मद बिन सलमान कोई दूध के धुले नहीं है। एक तरफ तो वो बड़ा विजन 2030 saudi arabia का और खूब saudi arabia को डेवलपमेंट की बातें करते हैं, लिबरलिज्म के, दूसरी तरफ मोहम्मद बिन सलमान जब से आए हैं human rights वायलेशन हद से ज्यादा saudi arabia में बढ़ गए हैं। इसीलिए अमेरिका ने बोला कि human rights वायलेशन अब इस पे नकेल कस लो। तो पिछले साल अगस्त में ही सऊदी अरेबियन वुमेन जो थी वो बाहर जा सकती थी, फॉरेन जा सकती थी, अब्रॉड जा सकती थी, और उनको मेल गार्जियन की परमिशन नहीं चाहिए। वो पासपोर्ट के लिए अप्लाई कर सकती थी, मैरिजेस और डाइवोर्स के लिए भी रजिस्टर कर सकती थी। पहले क्या होता था, अगर आपको डाइवोर्स लेना है, मैरिजेस के लिए रजिस्टर, तो आप विदाउट मेल गार्जियन कुछ भी नहीं। लेकिन पिछले अगस्त से ये जो पाबंदियां हैं वो हटाई गई और इसमें अल हतलूल का बहुत बड़ा हाथ माना जाता है। 2014 में अल हतलूल को ड्राइविंग लाइसेंस मिला यूएई में और इन्होंने गाड़ी चला ली। भाई saudi arabia में 2015 से पहले तो कोई औरत गाड़ी चलाती नहीं थी, वरना तो उसको जेल में डाल दिया जाएगा। और जैसे ही इन्होंने गाड़ी चलाई, मतलब इनको ड्राइविंग लाइसेंस मिला यूएई में और इन्होंने saudi arabia में गाड़ी चलाई, 73 दिन के लिए इनको डिटेन कर लिया गया। 2015 में अल हतलूल जो है वो saudi arabia में जो इलेक्शंस हुए थे वहां पे भी खड़ी हो गई। पहली बार किसी औरत को दे वर अलाउड टू वोट और इलेक्शंस में खड़े होने का चांस मिला। हालांकि इनके नाम को बैलेट्स में ऐड ही नहीं किया गया। तो saudi arabia में लगातार ये वुमेन राइट्स के लिए लड़ रही हैं, आगे बढ़ रही हैं और लोग इनको बहुत ज्यादा सपोर्ट करते हैं। अब अल हतलूल को 2018 में डिटेन कर लिया गया। अब चार्जेस देखिए, नेशनल सिक्योरिटी इतना कुछ कर रही थी। देखिए <coughs> 2018 में सऊदी ने बैन को लिफ्ट किया कि अब जो है औरतें गाड़ी चला सकती हैं। तो अल हतलूल को 2018 में इधर बैन लिफ्ट किया और अल हतलूल को इधर अरेस्ट कर लिया गया। saudi arabia मैंने बताया ना कि एक तरफ तो प्रोग्रेसिव सोसाइटी की तरफ बढ़ रहा है और दूसरी तरफ फ्रीडम ऑफ स्पीच को धीमे धीमे वो कम कर रहा है। मतलब जो पहले थोड़ा बहुत लोग बोलते भी थे, अब उसको भी, अब तो सीधा मौत के घाट। भाई जमाल खशोगी के बारे में मैंने एक पूरा सेपरेट लेक्चर लिया है, उनके टुकड़े टुकड़े करके फेंक दिए थे। मोहम्मद बिन सलमान के ऊपर आरोप लगते हैं, जर्नलिस्ट थे ना, वॉशिंगटन डीसी अमेरिका में रहते थे, बाहर रहते थे, और उसके बाद मतलब काफी ज्यादा वो ये जो रॉयल फैमिली उसके खिलाफ बोलते थे, टुकड़े टुकड़े करके फेंक दिया था। टर्की की, टर्की में जो एम्बेसी थी मतलब इस्तानबुल में जो एम्बेसी थी ये saudi arabia की, वहां पे गए वो वापस आने के लिए, खत्म कर दिया। यही तो आरोप लगता है ना saudi arabia के। और ये बहुत ही हाई प्रोफाइल केस था, ऐसे बहुत सारे केसेस आए हैं। saudi arabia धीमे धीमे एक तरफ तो प्रोग्रेसिव सोसाइटी की तरफ बढ़ रहा है और दूसरी तरफ क्योंकि 2018 में देखिए यहां पे बैन हटा रहा है कि अब औरतें जो हैं वो उनको काफी राइट्स मिले, अब आप गाड़ी चला सकते हैं, फिर अब आपको मेल परमिशन की भी, मेल गार्जियनशिप की भी जरूरत नहीं है। लेकिन धीमे धीमे जो भी आवाज उठा रहा है अथॉरिटीज के खिलाफ उनको या तो जेल में डाल रहा है, चाहे वो कोई भी हो, औरत हो आदमी हो कोई भी हो, या तो उनको मार दे रहा है जान से। अब इनको article 6 of the anti cyber crime law, जो कि यह बताता है कि अगर आप public order, religious values, public morals को डिस्टर्ब कर रहे हैं तो आपके खिलाफ सजा होगी। चार्ज किया गया, डिटेन किया गया, 10 महीनों तक तो इनके ऊपर चार्ज ही नहीं लगे और ट्रायल ही नहीं हुआ, ठीक है, इनके ऊपर कुछ भी नहीं। एमनेस्टी इंटरनेशनल ने यह बोला कि इनको इलेक्ट्रिक शॉक्स दिए गए, सेक्सुअली हरास किया गया, इनको बलात्कार की धमकी दी गई और मर्डर की भी धमकी दी गई कि अगर तुम चुप नहीं रहोगी तो तुम्हारे साथ हम ये सब काम करेंगे। अब saudi arabia ने 800 एग्जीक्यूशन, 800 एग्जीक्यूशन, मतलब अभी मोहम्मद बिन सलमान 5 साल हुए खाली उनको आए हुए, है ना, ज्यादा उम्र है, वो अपने थर्टीज में ही है, ज्यादा उम्र तो है नहीं, 34 साल के 35 साल के देख लीजिएगा, उनकी बायोग्राफी हालांकि मैंने कवर की हुई है। लेकिन 5 सालों में 800 एग्जीक्यूशन कंडक्ट किया है, एक सौ चौरासी लोगों को एग्जीक्यूट मार दिया गया और 800 लोगों, मतलब इतना ज्यादा ब्रूटल, एक तरफ प्रोग्रेसिव सोसाइटी, दूसरी तरफ सब कुछ दबा दो, कोई भी आवाज उठाए तो उसको मार दो। फ्लॉगिंग, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, अगर आप कुछ बोलेंगे ना तो आपको कोड़ों से मारा जाएगा और पब्लिकली मारा जाएगा। रैफ बदावी जो है 10 साल की इनको सजा मिली थी और 1000 कोड़ों की सजा मिली थी और इनके ऊपर आरोप ये लगे थे कि इन्होंने इस्लाम को इंसल्ट किया। 1 मिलियन रियाल्स इनको देने दे। 2012 में इनको अरेस्ट किया और 9 जनवरी को इनको 50 कोड़े मारे गए, पब्लिकली मारे गए, सबके सामने मारे गए 50 कोड़े। आप औरत हो चाहे कोई भी हो, यह सब होता है आपके साथ। Saudi Arabia state human rights commission ने यह बोला कि हम फ्लॉगिंग को, मतलब वही कोड़े मारने को एबॉलिश कर रहे हैं, लेकिन एबॉलिश करने से पहले फ्लॉगिंग मैंडेटरी था और पनिशमेंट था। अगर आप मर्डर कर रहे हो, पीस को, मतलब कुछ ऐसी, ऐसे काम कर रहे हो जिसकी वजह से अमन चैन डिस्टर्ब हो रहा है, होमोसेक्सुअलिटी, सेम सेक्स हो, सेम सेक्स में मैरिज नहीं, लेस्बियन गेज के लिए यहां पे कोई जगह नहीं। अगर आप शराब पी रहे हो, एडल्ट्री कर रहे हो, लड़कियों को परेशान कर रहे हो, ऑपोजिट सेक्स के साथ अगर आप टाइम स्पेंड कर रहे हो, भैया चौदह फरवरी वैलेंटाइंस डे भारत में हर कोई जाता है, लड़के लड़की जाते हैं, एंजॉय करते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। और आ, मतलब रेस्टोरेंट में जाते हैं, थोड़ा सा अच्छा क्वालिटी टाइम स्पेंड करते हैं। लेकिन अगर आप saudi arabia में करेंगे ऐसा तो आपको कोड़े मारे जाएंगे। अब तो नहीं, लेकिन 2019 से पहले मारे जाते थे अगर आप इस्लाम को इंसल्ट कर रहे हो। और अगर आप लिकर चॉकलेट्स जो हैं, चॉकलेट में भी लिकर होती है ना, उसको अगर आप डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हो तो आपको कोड़े मारे जाते थे। तो फ्रीडम ऑफ स्पीच की यह हालत है। फिलहाल loujain al hathloul जो है उनको रिलीज कर दिया गया है। आगे देखेंगे क्या होता है। ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, तेरह हजार एक सौ सब्सक्राइबर, आप इसी को ही ज्वाइन करिएगा। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। जैसे सिद्धांत अग्निहोत्री साइनिंग ऑफ।